Hello students, welcome to Global Online, this is Ankitah Sun So you're just in it, December 2014 exam की तयारी कर रहे हर student के लिए एक सबसे बड़ा question यही है कि हम ने TIAFET JRF examination को कितनी बार दे सकते है NTNA officially कितने attempts एक student के लिए यहाँ पर share किये है कितने attempts की एक limit set की है यह आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी और जो भी information है, यह सारी official information आपको दी जाएगी ताकि आप में कोई भी किसी भी तरीके का confusion वाकी ना रह जाए तो चलिए फिर इसी के साथ discussion को शुरू करते हैं तो सबसे पहले देखे students, आप लोगों को एक चीज़ में clear बताती हूँ कि यहाँ पर हम बात करने वाले है number of attempts की कि एक व्यक्ति कितनी बार paper देगा ना कि हम यहाँ पर age limit की बात करेंगे तो इन दोनों चीज़ों में यहाँ लोग बिल्कुल भी confusion create मत करिएगा, ठीक है? So जो हमारा यह UGC net का examination है UGC net examination में 3 categories होती हैं आपको पता होना चाहिए पहली है JRF, दूसरी category होती है net और तीसरे category अभी 2024 में आड़ की गई है Dr. Jeeva PhD हर category में age limit अलग-अलग NTA ने provide की है जिसकी बजा से आपके number of attempts भी कम जादा होती है ठीक है? इससे related official information को हम देखते हैं लेकिन उस पर जाने से पहले आपको बता दू कि students examination के difficulty level के हिसाब से updated pattern के हिसाब से और proper guidance के साथ अगर आप तयारी करते हो तो आपके first attempt में भी आपका JRF qualify हो सकता है और इन सभी चीजों का ध्यान रखते हुए paper 1 का complete course में लेकर आई हो साथ ही आपको हम revision के लिए mock test भी provide करवाते हैं जिसमें से की updated questions आपको मिलेंगे as it is paper में final revision के लिए 5000 mcqs हैं जिसमें answers और explanation आपको मिलते हैं ताकि अगर कहीं पर revision में आपके concepts clear नहीं हैं तो वो साथ में clear होते रहे अगर आपका target दिसम्बर नहीं बलकि जूर 2025 को qualify करना है तो भी ये course आपके लिए ही बनाया गया है आप आज से तयारी शुरू कर बीचे और साथ ही free videos को जरूर देख लेना जो कि global online app में available है store section पर जाएए search bar में लिखे course का नाम content पर जाएँगे तो आप देखेंगे complete courses है जहाँ पर आपको unit wise folders मिलेंगे जिससे आप किसे में unit से कभी वे अपनी तयारी शुरू कर सकते हो हर unit में आप देखिए separate mock test है जो unit आप पढ़ रहे हो उस unit के mock test attempt कर लीजे उसके pdf notes है जिससे बहुत इसली आपके revision हो जाती है and video lectures है जहाँ पर आपको ऐसे tricks बताये जाएंगे questions को solve करनेगे ताकि आप कम समय में maximum questions को सही से solve कर सके तो यहाँ पर students आपको दो whatsapp numbers दे रही हूँ आप इन पर call या message करके directly हमसे contact कर सकते हो इसे के साथ आपढ़ते हैं official information पर तो देखिए students, NTNA age limit and relaxation को ले करके एक information share की थी जिसमें की clearly लिखा हुआ है कि JRF के अधर बात की जाएं there not more than 30 years as on first day of the month in which the examination is conducted that is 1624 ठीक है तो यह जून 2014 की notification का screenshot share किया है मैंने इसमें ये clearly लिखा है कि JRF की age limit जो है वो 30 years है अब JRF के लिए attempts कितने है उसके लिए number of attempts जो है वो कुछ भी नहीं है आप चाहो तो 30 वर्ष के होने से पहले जितनी वर्जी बार JRF की तयारी कर सकते हो जितनी वर्जी बार JRF के लिए paper को दे सकते हो ठीक है अब अच्छे ये बोलते कि मैं यहाँ पर number of attempts होते है मेरे एक friend ने सर्फ दो बार paper दिया अब वो बोल रहे है कि JRF के लिए वो eligible नहीं है तो में भी यह हो सकता है कि जब उनके friend 29 years की हुए थे तब उनके JRF की तयारी शुरू की और 30 आते ही उनका attempts खतम हो गए ठीक है लेकिन वैसे अगर मैं rules के साथ आपको बताऊं तो कोई भी number of attempts जैसी कोई limit NTA final नहीं की है एक व्यक्ती एक student अगर 24 या 25 साल की उमर से NTA you designate paper दे रहे है JRF के लिए तो जब तर 30 वर्ष के ना हो जाए वो हर बार paper दे सकते है साल में दो बार exam होता है June और December में ठीक है आप चाहू तो हर बार जितनी मर्जिवार exam दो number of attempts यहाँ पर बिलकुल भी count नहीं किये जाते है इसके अलावा एक और update में देखिए यहाँ पर students age limit और आपका number of attempts को एक साथ लेकर इसलिए चल रही हो क्योंकि maximum students को इन दोनों चीज़ों में लेकर confusion होता है ठीक है तो यहाँ पर देखिए students अगर आपकी age 30 years है तो JRF के लिए अभी आप close हो चुके हो आप इससे जाधा apply day कर सकते लेकिन यहाँ पर साथ ही 5 years का relaxation भी दिया गया है for the candidates who belongs to the category U, O, B, C, N, C, L ठीक है SC, ST, PWD category से अगर आप है third gender से अगर आप है या फिर women candidate है तो आप लोगों को जो है 5 साल के relaxation दी जा रही है यानि कि आप सब लोग 35 years जग JRF के लिए apply कर सकते हूँ अब यहाँ पर यह जो बचा 30 years वाला funda यह बचा सिरफ उन candidates के लिए जो की male है 30 years के हो चुके है और general category से है सिरफ उनी के लिए 30 years की age limit है बागी सब लोग 35 तक apply कर सकते हैं ठीक है तो यह बहुत important चीज़ है जिसको आपने ध्यान में रखना है तो 35 अगर आपकी age limit रखी है तो इसका मतलब है कि number of attempts automatically आपके बढ़ गए है इसके अलावा second अगर हम बात करें assistant professor की यानि कि जो बच्चे सिरफ net qualify करते हैं जिनका JRF qualify नहीं होता तो JRF के लिए age limit 30 और 35 है net के लिए कोई भी age limit नहीं है अब age limit नहीं है तो number of attempts भी आप लोगों के पास जो है वो unlimited होंगे आप लोगों ने देखा होगा या नहीं I don't know अभी जो result आया UGES in net का उसमें 1969 date of birth के एक MAM का जो है वो net qualify हुआ यानि कि अब वो assistant professor बनने के लिए legible है तो आप देख सकते हो कि इसमें कोई भी age limit नहीं है और number of attempts भी नहीं है उसके बाद जब आप 40-40 साल की हो जाओगे आप फिर अगर net की तयारी में जुड़ना चाहते हो तो आप जुड़ सकते हो क्योंकि यहाँ पर ना तो number of attempts है ना ही कोई age limit है ठीक है similarly PhD के लिए भी कोई age limit नहीं है और number of attempts भी यहाँ पर नहीं है आप चाहू जितनी वर्जी बार आप admissions to PhD के लिए या फिर net के लिए इस exam को दे सकते हो ठीक है तो यह जो भी confusion था students में age limit और number of attempts को ले करके मैं उमीद करती हूँ यह सारा clear हो चुका होगा ठीक है ठीक है जितनी मर्सिवार paper दे सकते हैं बस JRF के लिए एक age limit decide की है जिसके बाद फिर आप apply नहीं कर पाओगे JRF के लिए बाकी number of attempts का कोई भी logic यहाँ पर नहीं है और भी कोई doubts है तो यह दो whatsapp numbers आपको दे रही हूँ कभे भी आप इन पर call या message करके हमसे contact कर सकती हो So thank you so much everyone and I wish you all the very best